दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Gurujiofficial। यहाँ पर मैं आपसे आज बात करने वाला हूँ मध्य प्रदेश जीके की। दोस्तों आपने अभी देखा होगा मध्य प्रदेश पीएससी की परीक्षा हुई है और राज्य सेवा की परीक्षा में आपने देखा होगा कुछ क्वेश्चन सीधे मध्य प्रदेश की वेबसाइट से उठाए गए हैं, सीधे पूछे गए हैं मध्य प्रदेश की वेबसाइट से। तो आज से हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, इसमें हम मध्य प्रदेश की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उसके एक एक पहलू को उठाएंगे, उस पर बात करेंगे, उनके बारे में चर्चा करेंगे। और आज से ये सीरीज स्टार्ट हो रही है, इसलिए मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप प्रत्येक वीडियो को देखिए, इसके जो भी हम इस पर बात करेंगे। और आज हम जो है स्टार्टिंग कर रहे हैं, तो आज हम सिर्फ सिर्फ मंत्रिमंडल को देखेंगे, मध्य प्रदेश सरकार के मंत्रिमंडल को, जो अपडेटेड बिल्कुल नया मंत्रिमंडल है उसको देखेंगे। और आप लोग इस प्रत्येक वीडियो को देखिए, इससे जो है आपके आने वाले जो एग्ज़ाम हैं, चाहे संविदा शिक्षक परीक्षा आने वाली हो या आने वाले जो भी ग्रुप फोर की परीक्षा आने वाली है, इसके अतिरिक्त तो और भी लैब टेक्नीशियन या लेबर इंस्पेक्टर जितने भी एग्ज़ाम आने वाले हैं, उन सभी एग्ज़ामों के लिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मध्य प्रदेश में होने वाली समस्त परीक्षाओं के लिए, चाहे कांस्टेबल की वैकेंसीज भी आने वाली हैं आगे उन, या एसआई की वैकेंसीज हो, सभी वैकेंसीज के लिए ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो आप लोग इनको देखिए और यहाँ से हम वेबसाइट के बारे में बात करेंगे और धीरे-धीरे हम एक एक वेबसाइट के एक एक पहलू की बात करेंगे और पूरी वेबसाइट की एनालिसिस करेंगे, एक एक पहलू पर हम बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज हमारा टॉपिक है विशेष रूप से मंत्रिमंडल के बारे में है कि मध्य प्रदेश सरकार का जो मंत्रिमंडल है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आज से हम बात करेंगे वेबसाइट की और यहाँ पर वेबसाइट के महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उनकी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम मंत्रियों की बात करेंगे, इसके बाद राज्य मंत्रियों की बात करेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे मध्य प्रदेश के मंत्री। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जी की, जो कि हैं श्री शिवराज सिंह चौहान जी। और ये इन पर जो विभाग आवंटित है वो है अभी सामान्य प्रशासन, नर्मदा घाटी विकास, विमानन और अन्य विभाग जो किसी मंत्री को आवंटित नहीं होते हैं, वो विभाग जो है मुख्यमंत्री जी को आवंटित होते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि सामान्य प्रशासन विभाग नर्मदा घाटी का जो विकास है, यानी कि नर्मदा के आसपास की जो एरिया है उसके विकास से संबंधित, एयरलाइन से संबंधित, जिस प्रकार के सिविल सिविल एविएशन से संबंधित जो भी कार्य हैं मध्य प्रदेश के अंदर, और वो सभी कार्य कौन देखते हैं? माननीय मुख्यमंत्री जी ही देखते हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए। दूसरे मंत्री की हम बात करेंगे वो हैं श्री जयंत कुमार मलैया जी। ये इस समय हमारे वित्त और वाणिज्यिक कर मंत्री हैं। इनके पास वित्त विभाग है, यानी कि हमारा बजट पेश करते हैं मध्य प्रदेश का, और वाणिज्यिक कर जो होता है कमर्शियल टैक्स, वो भी मिनिस्ट्री है कमर्शियल टैक्स की, वो भी इन्हीं के पास है। ये सारे विभाग यही देखते हैं, ये इस विभाग के मिनिस्टर हैं। तो आपको याद होना चाहिए कि माननीय मुख्यमंत्री जी के पास कितने विभाग हैं, कौन-कौन से विभाग के वो मंत्री हैं, और माननीय श्रीमान जयंत कुमार मलैया जी के पास कौन-कौन से विभाग हैं। ठीक है, आगे हम बात करेंगे जो महत्वपूर्ण विभाग है हमारे, अगर हम बात करें गाँव से रिलेटेड, आप भी गाँव में रहते हैं और हम सब कहीं ना कहीं गाँव से जुड़े होते हैं और पंचायत से रिलेटेड, ग्रामीण विकास से रिलेटेड, सामाजिक न्याय और निःशक्त जनों की जितनी भी, अभी आपने देखा होगा कि भोपाल में कुछ दिन पहले दिव्यांग हड़ताल कर रहे थे तो श्रीमान गोपाल भार्गव जी वहाँ पर गए थे, उनसे उन्होंने बात की थी और दिव्यांगजन भी वहाँ पर आए थे, उनके बंगले पर मीटिंग हुई थी और फिर उसमें निर्णय हुआ था। तो आपको ये ध्यान रहना चाहिए कि पंचायत और ग्रामीण विकास, सामाजिक न्याय और निःशक्त जन कल्याण के जो मंत्री हैं वो श्रीमान गोपाल भार्गव साहब हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रहना चाहिए। अगले मंत्री जो विशेष रूप से हम जिनके बारे में बात करेंगे, वन योजना और आर्थिक एवं सांख्यिकी, बहुत महत्वपूर्ण होता है। देखिए हमारे प्रदेश हो या देश हो, उसके विकास के लिए हमें कुछ सांख्यिकी आंकड़ों की भी आवश्यकता होती है। तो वो आंकड़े बहुत ज़रूरी होते हैं कि कितनी परसेंट पॉपुलेशन अभी बिलो पॉवर्टी लाइन है, हमारी जीडीपी क्या है, हम स्टेट के बाद बात करें तो स्टेट की जो जीडीपी है वो क्या है, कृषि विकास दर क्या है, बहुत सारे आंकड़े होते हैं। ये सब आंकड़े सांख्यिकी के माध्यम से ये प्रदर्शित किए जाते हैं। सांख्यिकी ही वो विभाग है जो इन सब आंकड़ों को जो है एनालाइज करता है, आंकड़े प्रकाशित करता है, जारी करता है। और वन वन बहुत महत्वपूर्ण होते हैं दोस्तों, क्योंकि वनों से हम बहुत सारे कच्चा माल हमको प्राप्त होता है। और योजनाओं की अगर हम बात करें तो किसी भी प्रदेश या देश के विकास की बात करें या गाँव के बिल्कुल हम लोकल लेवल से बात करें तो घर के विकास की, गाँव के विकास की, परिवार के विकास की भी बात करें तो योजना सबसे ज़रूरी होती है। हर एक चीज़ के लिए योजना ज़रूरी होती है। उन सभी, इन सभी विभागों के जो मंत्री हैं वो हैं डॉक्टर गौरीशंकर शेजवार। तो आपको याद रखना होगा कि वन योजना आर्थिक एवं सांख्यिकी मंत्री हैं डॉक्टर गौरीशंकर शेजवार। आगे हम बात करेंगे जल संसाधन, जनसंपर्क और संसदीय कार्य। संसद में दोस्तों हैंडल करना बहुत ही एक प्रकार से चुनौती भरा कार्य होता है। आपने देखा होगा विधानसभा में विपक्ष के विधायकों को भी और हैंडल करना बहुत ही एक प्रकार से टफ कार्य हम कह सकते हैं कि होता है। और ऐसे ही टफ कार्य को करने का काम करते हैं श्री नरोत्तम मिश्र, जो कि जल संसाधन, जनसंपर्क और संसदीय कार्य मंत्री हैं। संसदीय कार्य इनके पास है, जनसंपर्क का कार्य और जल संसाधन ये विभाग इनके पास है। आगे हम बात करेंगे लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है विभाग। लोक स्वास्थ्य की बात करें और यांत्रिकी की बात करें तो ये सारे विभाग बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। और इस महत्वपूर्ण विभाग की जो मिनिस्टर हैं वो हैं सुश्री कुसुम महदेले। तो आपको याद रखना है कि लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री सुश्री कुसुम महदेले हैं। आगे हम बात करेंगे स्कूल शिक्षा, बहुत महत्वपूर्ण। अतिथि शिक्षकों की बात कर लें, अतिथि विद्वानों की बात कर लें, पटवारी परीक्षा की बात कर लें।
बहुत सारे सॉरी पटवारी परीक्षा को छोड़ दीजिए, और सारे हम शिक्षा विभाग की अन्य बात कर लें, स्कूलों में अगर हम बात करें, अभी अभी हाल ही में ड्रेस कोड लागू हुआ है, या इन सब विभागों की बात करें तो जो भी सब विभाग में परिवर्तन हो रहे हैं उनके लिए जो उनके वाहक हैं, वो परिवर्तनों के वाहक हैं, वो हैं हमारे कुंवर विजय शाह, मंत्री हैं स्कूल शिक्षा विभाग के। तो आपको ये भी याद रखना है। श्री गौरी शंकर चतुर्भुज बिसेन बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं, बहुत आता है ये क्वेश्चन, पटवारी परीक्षा में बहुत बार आया है। अभी हाल ही में एक और परीक्षा हुई थी, इसके बाद हुई थी, पटवारी के बाद जो परीक्षा व्यापम ने करवाई थी, और अगर मैं याद करूँ तो कृषि विभाग की जो परीक्षा हुई थी उसमें भी एक क्वेश्चन पूछा गया था कि मध्य प्रदेश किसान कल्याण एवं कृषि विकास विभाग के मंत्री कौन है, शायद ये क्वेश्चन आया था, और वो है श्री गौरी शंकर चतुर्भुज बिसेन। तो ये आपको याद रखना है, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। आगे हम बात करें तो लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है दोस्तों। स्वास्थ्य सबसे महत्वपूर्ण होता है किसी व्यक्ति के लिए अगर हम बात करें और किसी राज्य की प्रगति के लिए स्वास्थ्य बहुत महत्वपूर्ण होता है। और अगर हम देखें तो जिस देश में स्वस्थ लोग रहते हैं वहाँ आपने देखा होगा वहाँ की जीडीपी भी बहुत तेज़ी से ग्रो करती है। तो अगर हम बात करें कि ये जिम्मा किसके ऊपर है तो वो जिम्मा है श्री रुस्तम सिंह जी के ऊपर, जो कि लोक स्वास्थ्य, परिवार कल्याण और आयुष विभाग के भी मंत्री हैं। तो आपको याद रखना है आयुष जो बहुत महत्वपूर्ण विभाग है जिस पर वर्तमान में सरकार बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। योग हुआ, आयुष, आयुष विभाग हुआ, आयुर्वेद हुआ, इन सब पर सरकार इस समय बहुत फोकस कर रही है और इस विभाग के मंत्री हैं श्री रुस्तम सिंह। ठीक है, और याद रखिए मैं आपको लास्ट में तीन प्रश्न पूछूंगा, उन तीन प्रश्नों के अगर आपने करेक्ट जवाब दे दिए तो आपने बहुत अच्छे से वीडियो देखा है, और अगर आप जवाब नहीं दे पाए तो इसका मतलब आपकी मेमोरी पावर ठीक नहीं है या आपने कंसंट्रेशन के साथ वीडियो नहीं सुना है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे हम बात करेंगे खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण की। दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि इस समय मध्यप्रदेश में बहुत सारा जो काम हो रहा है वो खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग कर रहा है। यहाँ पर हम बात करें तो आजकल आपने देखा होगा दो रुपये किलो गेहूँ, एक रुपये किलो चावल वगैरह, ये सब इस प्रकार से वितरण हो रहा है। और ये एक बहुत बड़ा नेटवर्क बन गया है इस समय और ज़रूरत भी बन गई है। अब एक भी अगर महीने में गरीबों को अगर राशन मिलने में दिक्कत होती है तो उन बहुत ज़्यादा वो एक, एक प्रकार से एक मतलब एक आवश्यक अंग बन चुका है पूरा उनका, मतलब एक, एक प्रकार से उनके जीवन में उतर चुका है। जब तक नहीं मिलता था तब तक उनको आदत थी, लेकिन अब मिलने लगा है तो अब वो आदत बन गई है, जीवन में एक रूटीन बन गया है। और अगर कहीं भी इसमें व्यवधान आता है तो वो किस विभाग के अंतर्गत आता है, उसके लिए कौन सा विभाग जिम्मेदार होता है, तो वो होता है खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग। और इस ऐसे महत्वपूर्ण विभाग के जो मंत्री हैं वो हैं श्री ओम प्रकाश धुर्वे, मंत्री हैं खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण के।
आगे जो विभाग सबसे महत्वपूर्ण आएगा वो आएगा विज्ञान से रिलेटेड, राजस्व से रिलेटेड। पटवारी भर्ती परीक्षा हुई, आप उससे समझ लीजिए कि उस परीक्षा को राजस्व विभाग की परीक्षा है। और सबसे महत्वपूर्ण विभाग साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बहुत महत्वपूर्ण। आज हम जो कुछ देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, नेट का यूज़ कर रहे हैं, मोबाइल फ़ोन्स का यूज़ कर रहे हैं, ये सब जो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी की देन है। और राजस्व की बात करें, विज्ञान और प्रौद्योगिकी की बात करें तो इन सभी विभागों के महत्वपूर्ण मंत्री हैं श्री उमा शंकर गुप्ता जी। ठीक है, ये आपको याद रखना है। फिर हम आगे बात करेंगे बहुत महत्वपूर्ण विभाग महिलाओं से संबंधित जो विभाग है उसकी मिनिस्टर कौन है, तो इस समय महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं श्रीमती अर्चना चिटनिस जी। तो आपको याद रखना है महिलाओं एवं बच्चों का विकास बहुत महत्वपूर्ण होता है, किसी भी देश के लिए, राज्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है महिलाओं का विकास, बच्चों का विकास। तो इस समय महिलाओं और बच्चों के विकास के लिए जो जिम्मेदार मिनिस्ट्री है वो है महिला एवं बाल विकास मिनिस्ट्री, और इस मिनिस्ट्री की जो मिनिस्टर हैं वो हैं श्रीमती अर्चना चिटनिस, ये मंत्री हैं। दोस्तों आगे जो सबसे महत्वपूर्ण मंत्री आती हैं वो आती हैं खेल और युवा कल्याण से रिलेटेड। खेल की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में खेल पर बहुत ज़्यादा सरकार भी ध्यान दे रही है, माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं ध्यान देती हैं, कई प्रकार के खेल के लिए पुरस्कार हैं। आगे हम बात करें अगर धार्मिक न्यासों की तो कई धार्मिक संस्थाएँ हैं यहाँ पर जो बहुत ही ज़्यादा चैरिटी का काम कर रही हैं, जनसेवा का कार्य कर रही हैं। तो इन सभी जो धार्मिक न्यास और धर्मस्व है, खेल और युवा कल्याण है, वो जो मिनिस्ट्री के अंदर अंतर्गत आते हैं वो आते हैं खेल एवं युवा कल्याण और धार्मिक न्यास और धर्मस्व की जो मिनिस्ट्री है उसके अंतर्गत, और उसी मिनिस्ट्री को संभालती हैं श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया, ये मंत्री हैं। आगे हम बात करें ऊर्जा, ऊर्जा देखिए, ऊर्जा दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण होता है। ऊर्जा के बिना अगर हम बात करें तो आपके दैनिक कार्य नहीं हो पाएंगे। चाहे हम बात करें हमारी टीवी देखने से लेके, हमारे मोबाइल फ़ोन को चार्ज करने से लेके, तो बिजली हर एक चीज़ के लिए ज़रूरी है। और मध्य प्रदेश में सुचारू रूप से बिजली का उत्पादन चलता रहे और बिजली के जो है वितरण से मध्य प्रदेश को राजस्व की भी प्राप्ति हो, इन सभी जिम्मेदारियों को संभाल रहे हैं श्री पारस चंद्र जैन जी, ऊर्जा मंत्री हैं मध्य प्रदेश के वर्तमान में। आगे हम बात करेंगे जो सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है खनिज की बात करें, हम रेत की बात करें, अभी रेत पर नीति, खनिज नीति तैयार की है मध्य प्रदेश सरकार ने। और रेत जो अभी आपने हाल ही में देखा होगा कि रेत की जो ढुलाई है वो या रेत का जो अधिकार दिए गए हैं रेत खनन के लिए, वो अब ग्राम पंचायतों को दिए गए हैं सरकार के द्वारा। तो रेत खनिज की बात करें हम, खनिज संसाधन जिस प्रकार के जो भी खनिज निकलते हैं और जितनी भी खदान मध्य प्रदेश में हैं, चाहे वो तांबे की खदानें हों या फिर किसी भी प्रकार के अन्य जो भी खदानें हों, मिनरल्स की खदानें हों, तो उन सभी की बात करें, वाणिज्य की बात करें, उद्योग और रोजगार की बात करें, देखिए उद्योग और रोजगार भी कहीं ना कहीं रूप से खनिजों पर डिपेंड करते हैं। जिस प्रकार से कच्चा माल हमें खनिजों से प्राप्त होता है या खानों से भी कुछ कच्चा माल हमें प्राप्त होता है, वो सब डिपेंड करते हैं। उद्योग और रोजगार उन पर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। और प्रवासी भारतीय, हालांकि प्रवासी भारतीय विभाग जो होता है वो विशेष रूप से अगर हम बात करें तो केंद्र के अधीन ही एक प्रकार से होता है, लेकिन फिर भी अगर मध्य प्रदेश में प्रवासी भारतीयों की बात करें तो उनकी को संभालने का काम और उस, उस मिनिस्ट्री को संभालने का काम करते हैं श्री राजेंद्र शुक्ल। मंत्री हैं खनिज साधन, वाणिज्य, उद्योग एवं रोजगार, प्रवासी भारतीय। आगे हम बात करेंगे श्री अंतर सिंह आर्य जी की। अंतर श्री अंतर सिंह आर्य जी वर्तमान में पशुपालन, पशुपालन देखिए दोस्तों कृषि के साथ साथ पशुपालन भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। किसानों की आय को दोगुना करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो कृषि के साथ साथ कोई अन्य अपनी गतिविधि अपनाएं, कोई रोजगार का अन्य साधन अपनाएं, जो कि पशुपालन एक महत्वपूर्ण है। और जेल की बात करें तो कैदियों के लिए जेल भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि वहाँ अगर दंड का प्रावधान नहीं होगा तो ये भी एक प्रकार से प्रगति में बाधक होता है। और हम आगे बात करें पर्यावरण की, मछुआ कल्याण और मत्स्य विभाग, विकास विभाग की, तो ये सारे विभाग जो आते हैं वो श्री अंतर सिंह आर्य जी की मिनिस्ट्री में आते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। आगे एक और महत्वपूर्ण मिनिस्ट्री आती है लोक निर्माण की मिनिस्ट्री, साथ ही विधि और विधायी कार्य, यानी कानून मंत्री एक प्रकार क्वेश्चन आ गया था, मध्य प्रदेश के कानून मंत्री कौन है, तो विधि और विधायी कार्य और लोक निर्माण, ये इसकी जो इस मिनिस्ट्री के जो मिनिस्टर हैं वो है श्री रामपाल सिंह जी। आगे हम बात करें नगरीय विकास एवं आवास, तो नगरीय विकास और आवास मिनिस्ट्री जो अब इस समय जिनके अंडर में है वो है श्रीमती माया सिंह जी। ठीक है, तो चलिए आगे देख लेते हैं। अगला जो विभाग सबसे महत्वपूर्ण आता है वो है गृह और परिवहन। तो आपको ये तो याद रखना है कि राष्ट्रीय गृह मंत्री कौन है हमारे, मतलब केंद्रीय गृह मंत्री कौन है, तो वो है इस समय श्रीमान राजनाथ सिंह जी। अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है कि मध्य प्रदेश के गृह मंत्री कौन है, तो वो है श्री भूपेंद्र सिंह जी। साथ में परिवहन मंत्री भी वो हैं। अभी आपने देखा होगा कि भोपाल में एक बस के द्वारा हादसा हो गया था, तो उस समय बहुत सख्ती दिखाते हुए उन्होंने बसों के ऊपर बहुत ज़्यादा, आरटीओ पर भी उन्होंने बहुत ज़्यादा सख्ती की है, किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन और अन्य जो भी वाहनों में जो भी प्रक्रिया अपनाई जाती है उसको किस तरह से ट्रांसपेरेंसी के साथ किया जाए, उस पर भी बहुत काम कर रहे हैं वो। तो गृह और परिवहन विभाग के जो मिनिस्टर हैं उस समय वो हैं श्री भूपेंद्र सिंह जी। आगे हम बात करें उच्च शिक्षा, लोक सेवा प्रबंधन, जन शिकायत निवारण, इसके जो मिनिस्टर हैं वो हैं श्री जयभान सिंह पवैया। तो आपको याद रखना है स्कूल शिक्षा मंत्री हैं कुंवर विजय शाह और उच्च शिक्षा, लोक सेवा प्रबंधन, जन शिकायत निवारण के जो मंत्री हैं वो हैं श्री जयभान सिंह पवैया। कई बार आप कंफ्यूज हो सकते हैं शिक्षा में और उच्च शिक्षा में, तो उच्च शिक्षा के जो मिनिस्टर हैं वो श्री जयभान सिंह पवैया हैं। साथ ही साथ लोक सेवकों की बात करें, लोक सेवा प्रबंधन की बात करें और जन शिकायत निवारण की बात करें तो वो श्री जयभान सिंह पवैया हैं। ठीक है, आगे हम बात करें श्री नारायण सिंह कुशवाहा, ये मंत्री हैं नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है इनको, नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा, यानी कि जो नवकरणीय ऊर्जा है, रिन्यूएबल एनर्जी है, new and renewable energy minister, बहुत महत्वपूर्ण होता है दोस्तों। एनर्जी के जो न्यू एंड रिन्यूएबल सोर्सेज होते हैं उन पर आगे हम जो है डिपेंडेंट हों और उनसे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा उत्पादन करें, तो इस विभाग को देखते हैं श्री नारायण सिंह कुशवाहा, ठीक है। आगे हम बात करेंगे राज्य मंत्रियों की, लेकिन राज्य मंत्रियों की बात हम करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप एक राज्य मंत्री को याद रखिए, श्री दीपक जोशी राज्य मंत्री हैं, तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग, स्वतंत्र प्रभार स्कूल शिक्षा विभाग, ठीक है। तो अभी जाते जाते इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, पंद्रह मिनट का वीडियो हो गया है, लगभग ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। और मैं आपके लिए दो क्वेश्चन छोड़, तीन क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, तो आपको बताना है वर्तमान में विमानन विभाग किसके पास है। सेकंड क्वेश्चन मेरा ये रहा आपके सामने कि वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है, और थर्ड क्वेश्चन राजस्व मंत्री कौन है। तीन क्वेश्चनों के आपको आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। अगर आपने वीडियो को अच्छे से देखा है तो आप इन क्वेश्चन के आंसर दे पाएंगे। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।